हाई एवरीवन वेलकम टू माई चैनल आज हम पेंडेंट सेट रेडी करेंगे हमें इसके लिए चाहिए यह पेंडेंट यह पेंडेंट बीना पेंडेंट है और इसमें मीना है और कुंदन है और यहाँ पेंडेंट के भी कुंदन मीना है और यह साइडेंट में कर्ट है पेंडेंट के भी कर्ट है और जॉंप रिंग है लॉरल बीड्स है लॉरल चेन है और यह हुक है हम सबसे पहले जॉंप रिंग लेंगे जॉंप रिंग को हम यहां उपन करेंगे और इसमें लॉरेल बीड्स डालेंगे यहां पे मैं तीन लॉरेल बीड्स यूज़ कर रही हूं हैंगिंग के लिए और हम यहाँ पे जो कर्ट्स हैं यह वाले हम यहाँ पे हैंगिंग करेंगे देखिए हम ऐसे हैंगिंग करते जाएंगे के करके हम लॉरेल बीड्स जंप रिंग में डालते जाएंगे और यहाँ पे हम ऐसे निकालेंगे क्योंकि यहाँ साइड का कट बहुत छोटा है यह देखिए ऐसे लेंगे हम यहाँ से देखिए जैसे हमने यह सेंटर का जो है इधर से लेके हमने यहाँ से निकाला था लेकिन इसको हम यहाँ से निकालेंगे क्योंकि इसका यहाँ से कट बहुत छोटा है यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है अब हम इसके सेंटर में लेंगे यहां पे हम सेंटर में बड़ा जॉंप रिंग लेंगे यह देखिए इसके बीच में काफी गैप है तो इसलिए हम बड़ा जॉंप रिंग लेंगे जो एजली जला जाएगा यह देखिए यहां पे मैं ज्यादा हेंगिंग्स डाल रही हूं ज्यादा लॉरियल्स डाल रही हूं बीच क्योंकि यह जंप रिंग काफी बड़ा है नहीं तो खाली खाली लगेगा यह देखिए इससे यह अच्छा भी लग रहा है हैवी लग रहा है अब हम यहां पे भी ऐसे रेडी कर लेंगे अब यहां पे हम जंप रिंग लेंगे और दूसरी साइट रेडी करेंगे इसकी लड पर गपस्टिशे साजस मतली बड़ा है समयारा भी लगे लग。 झाल स्भागा Official स्भागा करेंग अबックक करेंगे अवम जौसरी लग ख aucun जाली करेंगे रेवारी के साइ़ vår आ़ जंगने हैं यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है पेंडेंट अब हम इसके यह रिंग रेडी करेंगे और इसमें भी हम जंप रिंग उपन करके लॉरल बीर्स टालेंगे यह देखिए हमारा यह रिंग रेडी हो गया है यहां पर छोटा जंप रिंग यूज हो गया है और यहां पर भी मैंने तीन लॉरल बीट से डाले हैं और अब हम पेंडेंट रेडी करेंगे यह रेखिए यह जो पेंडेंट है हम इसके लिए चेन लॉरल चेन यूज करेंगे क्योंकि इसके नीचे भी हमने लॉरल किया आप चाहों तो सिंपल गोल्डेन चेन भी यूज कर सकते हो और स्टोन चेन भी मैं यहाँ पें लॉरल चेन यूज कर रहे हूँ और यहाँ पे भी हम सबसे पहले जंप रिंग लेंगे जंप रिंग को उपन कर लेंगे यह लॉरल चेन हम कनेक्ट कर देंगे जंप रिंग के साथ यह देखिए और अब हम इसके पीछे हुक लगाएंगे यहाँ पर हम जंप रिंग करेंगे इसके साथ हम एक जंप रिंग और कनेक्ट करेंगे आपको चेन छोटी रखनी है तो आपको एकी जंप रिंग बहुत है अगर आपको चेन ज्यादा हैंगिंग में चाहिए तो आप इसमें दो चार जंप रिंग और एड़ कर सकते हूँ अब हम दूसरी साइट भी जंप रिंग यूज करेंगे में जंप रिंग के साथ हमने लौरल जेन कनेक्ट कर लिये अब हम यह हूग करेंगे इन देखे हम इसको यहाँ से उपन करेंगे पर एड़स्ट करना हूँ आप अर्ज़स्ट कर सकते हूआ इसको देखे हमारा रेडियो हो गया झाल पर जादाऒ जब नो नो में गबस्टे भाहाई बग़ाईबंट नोग दिलतार टाहईज कर सकैंड़ जोगमा जड़ाईबंटें लिकाहाईबंटा जादाईबंटर्चे लोस्टे कि अफट से खिएवाईबंटर्चे हाईभाईबंटर्चे जा मेंगाना दूआएबं